Hello students, welcome back to my YouTube channel Art Srijan classes. मेरा नाम रंजना गुप्ता है। आज हम आप लोगों को यूथ कंपटीशन का चैप्टर थ्री भारतीय ऐतिहासिक कालीन चित्रकला से स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है, भारतीय मूर्तिकला में शैलियों का सही कालानुक्रमिक अनुपात चुनिए। ऑप्शन ए है मौर्य गुप्त शुंग कुषाण, ऑप्शन बी है कुषाण मौर्य शुंग गुप्त, ऑप्शन सी है मौर्य शुंग कुषाण गुप्त, ऑप्शन डी है शुंग मौर्य गुप्त कुषाण। तो इसका सही क्रम क्या है? मौर्य शुंग कुषाण गुप्त। देखिए, मौर्यकालीन मूर्ति शैली का निर्माण 323 ईसा पूर्व से 185 ईसा पूर्व में हुआ था और शुंगकालीन मूर्तिकला शैली का समय 185 से 72 ईसा पूर्व है और कुषाणकालीन मूर्तिकला शैली का समय प्रथम शती ईस्वी से तीसरी शती ईस्वी है। गुप्तकालीन मूर्तिकला का समय क्या है? 275 ईस्वी से 600 ईस्वी, यानी कि 3 से छठी शती ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में बना चक्र कहाँ से लिया गया है? ऑप्शन ए है भरहुत स्तूप, ऑप्शन बी है कोणार्क सूर्य मंदिर उड़ीसा, ऑप्शन सी है लौरिया नंदनगढ़ स्थित अशोकी स्तंभ का सिंह शीर्ष, ऑप्शन डी है सारनाथ उत्तर प्रदेश स्थित अशोकीय स्तंभ का सिंह शीर्ष। तो भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में बना चक्र लिया गया है सारनाथ उत्तर प्रदेश स्थित अशोकीय स्तंभ का सिंह शीर्ष से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वी भारत में शुंग साम्राज्य के संस्थापक और पहले शासक कौन थे? ऑप्शन ए है वासुजयसद, ऑप्शन बी है पुष्यमित्र, ऑप्शन सी है अशोक, ऑप्शन डी है अग्निमित्र। तो पूर्वी भारत में शुंग साम्राज्य के संस्थापक और पहले शासक थे पुष्यमित्र शुंग। ठीक है, अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ की हत्या करके उसी का सेनापति पुष्यमित्र शुंग राजा बन गया। पुष्यमित्र शुंग ने ही शुंग वंश की नींव डाली। यह भारत में स्थापित प्रथम ब्राह्मण राजवंश था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से स्कूली कलाकार बौद्ध विषयों पर केंद्रित थे? ऑप्शन ए है गुप्त, ऑप्शन बी है गांधार, ऑप्शन सी है कुषाण, ऑप्शन डी है मथुरा।
तो गांधार जो है बौद्ध विषयों पर केंद्रित था, गांधार शैली। इसका अन्य नाम इंडो ग्रीको शैली या ग्रीको बुद्धिस्ट या इंडो हेलेनिस्टिक है, ठीक है। गांधार शैली का मुख्य विषय बुद्ध से संबंधित था। गांधार शैली की खोज डॉक्टर लिथर ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सम्राट ने धर्म और दर्शन पर अपने विचारों की व्याख्या करने के लिए पत्थर का उपयोग करना शुरू किया? ऑप्शन ए है कुषाण, ऑप्शन बी है संप्रति, ऑप्शन सी है अशोक, ऑप्शन डी है देववर्मन। तो किस सम्राट ने धर्म और दर्शन पर अपने विचारों की व्याख्या करने के लिए पत्थर का उपयोग किया? अशोक ने किया था, ठीक है। किसने किया था? सम्राट अशोक ने किया था। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए शिलालेखों में ब्राह्मी, खरोष्टी, ग्रीक, आरमाइक लिपि का प्रयोग किया था। उसने अपने संदेशों को शिलालेखों और स्तंभों पर खुदवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा के किनारे मौर्य द्वारा निर्मित विशाल लकड़ी का किला कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है पाटलिपुत्र, ऑप्शन बी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन डी है बिहार। तो गंगा के किनारे मौर्य द्वारा निर्मित विशाल लकड़ी का किला बिहार में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अश्वमेध यज्ञ के समय श्री राम ने किसकी स्वर्ण प्रतिमा का निर्माण करवाया? ऑप्शन ए है दशरथ, ऑप्शन बी है सीता, ऑप्शन सी है हनुमान, ऑप्शन डी है लक्ष्मण। तो अश्वमेध यज्ञ के समय श्री राम जी ने सीता जी की स्वर्ण प्रतिमा का निर्माण करवाया था। और इस स्वर्ण प्रतिमा का निर्माण किसने किया था? तो मैं नामक शिल्पकार ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वास्तुकला में सर्वप्रथम मेहराब युक्त प्रवेश द्वार कहाँ पाया गया? ऑप्शन ए है भीमबेटका, ऑप्शन बी है लोमश ऋषि गुफा, ऑप्शन सी है भाजा गुफा, ऑप्शन डी है कार्ले गुफा। तो भारतीय वास्तुकला में सर्वप्रथम मेहराब युक्त प्रवेश द्वार लोमश ऋषि गुफा में पाया गया है, ठीक है। अशोक ने आजीविकों के निवास स्थान हेतु बिहार के बारबरा पहाड़ियों को काटकर चार गुफाएं दान में दी थी, जिनमें से लोमश ऋषि गुफा का निर्माण सम्राट अशोक के समय में हुआ था, ठीक है। इसमें अलंकृत मेहराब द्वार प्राप्त हुआ है। इसके मेहराब में हाथियों की आकृतियां उत्कीर्ण की गई हैं। इस गुफा की बनावट काष्ठ कटाई परंपरा पर आधारित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दशावतार विष्णु के अवतरण का सही अनुक्रम पहचानिए। ऑप्शन ए है कूर्म वराह नरसिंह मत्स्य, ऑप्शन बी है मत्स्य कूर्म वराह नरसिंह, ऑप्शन सी है नरसिंह वराह कूर्म मत्स्य, ऑप्शन डी है वराह मत्स्य कूर्म नरसिंह। तो विष्णु के दस अवतार का जो सही अनुक्रम है वो क्या है? मत्स्य कूर्म वराह नरसिंह। ठीक है, क्या है? मत्स्य कूर्म वराह नरसिंह, वामन परशुराम राम बलराम बुद्ध एवं कल्कि। ठीक है, और विष्णु के दस अवतारों का उल्लेख किसमें मिलता है? तो मत्स्य पुराण में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुल्तानगंज से प्राप्त गुप्तकालीन बुद्ध प्रतिमा की भाव भंगिमा है। ऑप्शन ए है ध्यान मुद्रा, ऑप्शन बी है अभय मुद्रा, ऑप्शन सी है वितर्क मुद्रा, ऑप्शन डी है धर्म चक्र प्रवर्तन मुद्रा। तो सुल्तानगंज से प्राप्त गुप्तकालीन बुद्ध प्रतिमा की भाव भंगिमा है अभय मुद्रा। ठीक है, यह मूर्ति बिहार प्रदेश के भागलपुर जिले के सुल्तानगंज नामक स्थान से प्राप्त हुई है। यह तांबे में निर्मित बुद्ध की खड़ी मूर्ति है जिसकी ऊंचाई सात फीट है। ठीक है, ये मूर्ति बर्मिंघम संग्रहालय इंग्लैंड में संग्रहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारनाथ की बुद्ध प्रतिमा किस पत्थर से निर्मित है? ऑप्शन ए है चुनार बलुआ पत्थर, ऑप्शन बी है ग्रेनाइट, ऑप्शन सी है चूना पत्थर, ऑप्शन डी है संगमरमर। तो सारनाथ की बुद्ध प्रतिमा चुनार बलुआ पत्थर से निर्मित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्णतया एकाश्म शैल उत्कीर्ण मंदिर का उदाहरण बताइए। ऑप्शन ए है गुप्तकालीन मंदिर भीतरगांव, ऑप्शन बी है कैलाश मंदिर एलोरा, ऑप्शन सी है लिंगराज मंदिर ओडिशा, ऑप्शन डी है सूर्य मंदिर कोणार्क। तो पूर्णतया एकाश्म शैल उत्कीर्ण मंदिर है कैलाश मंदिर, जो कि एलोरा गुफा में है। ठीक है, एलोरा की सोलहवीं गुफा का नाम कैलाश मंदिर है। ठीक है, इसका समय आठवीं सदी ईस्वी है। इसका निर्माण कृष्णराज प्रथम ने करवाया था। कैलाश मंदिर शैव धर्म को समर्पित है और यह एकाश्म शैली का सबसे बड़ा मंदिर माना जाता है। इस मंदिर की आधार योजना द्रविड़ शैली की है। ठीक है, और कैलाश मंदिर की लंबाई 142 फीट, चौड़ाई छियासठ फीट और ऊंचाई 100 फीट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, परकम यक्ष नामक मूर्ति शिल्प किस काल का है? ऑप्शन ए है सिंधु घाटी, ऑप्शन बी है मौर्य, ऑप्शन सी है कुषाण, ऑप्शन डी है गुप्त। तो परकम यक्ष नामक मूर्ति शिल्प मौर्य काल का है, ठीक है। किस काल का है? मौर्य काल का है और ये मथुरा संग्रहालय में संग्रहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची स्तूप पर किस लिपि में संदेश खुदा हुआ है? ऑप्शन ए है ब्राह्मी, ऑप्शन बी है देवनागरी, ऑप्शन सी है किलाक्षर, ऑप्शन डी है खरोष्टी। तो सांची स्तूप पर ब्राह्मी लिपि में संदेश खुदा है, ठीक है। सांची स्तूप मध्य प्रदेश के भोपाल के निकट विदिशा से उत्तर पश्चिम की ओर रायसेन जिले में स्थित है। अशोक द्वारा निर्मित यह स्तूप ईंटों का बना हुआ था। इस स्तूप में सारिपुत्त तथा मोगलायन की अस्थियां रखी हुई हैं और इस स्तूप का व्यास कितना है? 120 फीट है और इस स्तूप की ऊंचाई चौवन फीट है। इसमें चारों दिशाओं में चार तोरण द्वार बने हुए हैं, ठीक है, जिसकी ऊंचाई चौंतीस फीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कन्हेरी गुफा कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन बी है महाराष्ट्र, ऑप्शन सी है केरल, ऑप्शन डी है तमिलनाडु। तो कन्हेरी की गुफाएं महाराष्ट्र राज्य में स्थित हैं। इसका निर्माण सातवाहन काल में हुआ था और यह बौद्ध धर्म से संबंधित है। इसमें कुल 109 गुफाएं हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक स्तंभों के शीर्ष पर अधिकांशतः बाघ, हाथी और किसको दर्शाया गया है? ऑप्शन ए है घोड़ा, ऑप्शन बी है गैंडा, ऑप्शन सी है वृषभ, ऑप्शन डी है गाय। अशोक स्तंभों के शीर्ष पर अधिकांशतः बाघ, हाथी और वृषभ को दर्शाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में विदिशा के समीप स्थित उदयगिरी गुफाएं किससे संबंधित हैं? ऑप्शन ए है मौर्य काल, ऑप्शन बी है वाकाटक काल, ऑप्शन सी है गुप्त काल, ऑप्शन डी है सातवाहन काल। तो मध्य प्रदेश में विदिशा के समीप स्थित उदयगिरी की गुफाएं गुप्त काल से संबंधित हैं, ठीक है। किससे संबंधित है? गुप्त काल से। यह गुफा चंद्रगुप्त द्वितीय के मंत्री वीरसेन द्वारा निर्मित कराई गई है। यहाँ कुल नौ गुफाएं हैं, ठीक है, और ये गुफाएं हिंदू धर्म से संबंधित है। उदयगिरी गुफा की सबसे प्रसिद्ध मूर्ति वराह की मूर्ति है, ठीक है, जो विष्णु जी को समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस वर्तमान प्रांत में सांची का महास्तूप स्थित है? ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन डी है छत्तीसगढ़।
तो सांची का स्तूप कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है। अभी अब मैंने पहले बताया अभी कि कहाँ स्थित है, मध्य प्रदेश में स्थित है, ठीक है। सांची स्तूप मध्य प्रदेश के भोपाल के निकट विदिशा से उत्तर पश्चिम की ओर रायसेन जिले में स्थित है, ठीक है। सांची स्तूप का प्राचीन नाम ककंदबोट या काकन्या था और इसकी खोज 1818 ईस्वी में जनरल रॉयलेट या टेलर ने की थी और यह स्तूप अर्धवृत्ताकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची स्तूप के स्थापत्य को ऊपर से नीचे के क्रम में लगाइए। ऑप्शन ए है हर्मिका छत्रावली सोपान वेदिका, ऑप्शन बी है छत्रावली वेदिका सोपान तोरण, ऑप्शन सी है अंड हर्मिका वेदिका छत्रावली, ऑप्शन डी है छत्रावली हर्मिका अंड वेदिका। तो सांची स्तूप के स्थापत्य को क्या करना है, ऊपर से नीचे की ओर क्रम में इसको व्यवस्थित करना है। तो इसका ऊपर से नीचे का क्रम हो जाएगा छत्रावली हर्मिका अंड वेदिका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारनाथ स्थित लॉयन शीर्ष किस माध्यम में निर्मित है? ऑप्शन ए है चमकदार पत्थर, ऑप्शन बी है लोहा, ऑप्शन सी है जस्ता, ऑप्शन डी है फाइबर ग्लास। तो सारनाथ स्थित लॉयन शीर्ष चमकदार पत्थर में निर्मित है। यह स्तंभ अशोक ने 242 ईसा पूर्व में बुद्ध के प्रथम उपदेश के मार्ग में स्थापित कराया था, ठीक है। इस स्तंभ का पशु भाग भारत का आधिकारिक राष्ट्रीय प्रतीक है। यह सिंह शीर्ष स्तंभ वर्तमान में सारनाथ संग्रहालय वाराणसी में संग्रहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेद कितने हैं? ऑप्शन ए है पाँच, ऑप्शन बी है आठ, ऑप्शन सी है चार, ऑप्शन डी है तीन। तो वेदों की संख्या चार है। कौन कौन से हैं? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है गुजरात, ऑप्शन बी है पश्चिम बंगाल, ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन डी है बिहार। प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय बिहार में स्थित है, ठीक है, बिहार राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्रकला का प्राचीन नाम क्या था? ऑप्शन ए है रूपभेद, ऑप्शन बी है शिल्प, ऑप्शन सी है आलेख्य, ऑप्शन डी है रचनात्मकता। तो चित्रकला का प्राचीन नाम क्या था? शिल्प था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्नि पुराण में कलाकार को क्या कहा गया है? ऑप्शन ए है देवता, ऑप्शन बी है भगवान, ऑप्शन सी है योगी, ऑप्शन डी है महर्षि। अग्नि पुराण में कलाकार को क्या कहा गया है? योगी कहा गया है। और अग्नि पुराण की रचना किसने की है? वेद व्यास ने की है। अग्नि पुराण की रचना वेद व्यास ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदयगिरी की गुफाएं किस धर्म से संबंधित कला को दर्शाती हैं? ऑप्शन ए है बौद्ध धर्म, ऑप्शन बी है हिंदू धर्म, ऑप्शन सी है ईसाई धर्म, ऑप्शन डी है जैन धर्म। तो उदयगिरी की गुफाएं हिंदू धर्म से संबंधित कला को दर्शाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध की जन्मस्थली कहाँ है? ऑप्शन ए है बोध गया, ऑप्शन बी है वैशाली, ऑप्शन सी है लुम्बिनी, ऑप्शन डी है सारनाथ। तो गौतम बुद्ध की जन्मस्थली कहाँ है? लुम्बिनी नेपाल में, ठीक है। गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कपिलवस्तु लुम्बिनी नेपाल में हुआ था और इनकी मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनगर में हुआ था। गौतम बुद्ध को निरंजना नदी के तट पर बोधि वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था, ठीक है। और गौतम बुद्ध ने प्रथम उपदेश सारनाथ के मृगटाव में पाली भाषा में दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैन धर्म के संस्थापक एवं प्रथम तीर्थंकर कौन थे? ऑप्शन ए है पार्श्वनाथ, ऑप्शन बी है अश्वसेन, ऑप्शन सी है ऋषभदेव, ऑप्शन डी है वर्धमान। जो जैन धर्म के संस्थापक एवं प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव थे, ठीक है, इन्हें आदिनाथ भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधार कला किसके समय पनपी थी? ऑप्शन ए है शाक्य, ऑप्शन बी है मौर्य, ऑप्शन सी है कुषाण, ऑप्शन डी है शुंग। गांधार कला कुषाण के समय पनपी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौराणिक रूप से चित्रकला की उत्पत्ति से संबंधित कथा का वर्णन मिलता है। ऑप्शन ए है चित्रसूत्रम में, ऑप्शन बी है चित्रलक्षणम में, ऑप्शन सी है कामसूत्र में, ऑप्शन डी है रामायण में। तो पौराणिक रूप से चित्रकला की उत्पत्ति से संबंधित कथा का वर्णन चित्रलक्षणम में मिलता है। चित्रलक्षणम की रचना नग्नजीत या भयजीत नामक राजा ने की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदिकाल की चित्रकला कब से कब तक मानी जाती है? ऑप्शन ए है दस हजार ईसा पूर्व से पचास ईस्वी तक, ऑप्शन बी है तीस हजार ईसा पूर्व से पचास ईस्वी तक, ऑप्शन सी है पाँच सौ ईसा पूर्व से पचास ईस्वी तक, ऑप्शन डी है दो हजार ईसा पूर्व से बीस ईस्वी तक।
तो आदिकाल की चित्रकला कब से कब तक मानी जाती है? यहाँ होगा ये तीन हजार होगा, ठीक है, तीन हजार ईसा पूर्व से पचास ईस्वी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनिष्क मूर्ति किस काल में बनी थी? ऑप्शन ए है गुप्त काल, ऑप्शन बी है मौर्य काल, ऑप्शन सी है शुंग काल, ऑप्शन डी है कुषाण काल। कनिष्क मूर्ति कला किस काल में बनी थी? कुषाण काल में बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मगध राज्य की नींव किसने डाली? ऑप्शन ए है बिंबिसार, ऑप्शन बी है अजातशत्रु, ऑप्शन सी है चंद्रगुप्त, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो मगध राज्य की नींव किसने डाली थी? बिंबिसार ने डाली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने निर्वाण कहाँ प्राप्त किया था? ऑप्शन ए है गया, ऑप्शन बी है कुशीनगर, ऑप्शन सी है सारनाथ, ऑप्शन डी है नालंदा। तो गौतम बुद्ध ने निर्वाण प्राप्त किया था कुशीनगर में प्राप्त किया था, ठीक है। और कब किया था? तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूर्ति कला की वह शैली क्या है जो ग्रीक रोमन कला से प्रभावित रही? ऑप्शन ए है मथुरा, ऑप्शन बी है भरहुत, ऑप्शन सी है गांधार, ऑप्शन डी है मौर्यकालीन। तो मूर्ति कला की वह शैली जो ग्रीक रोमन कला से प्रभावित रही है वह शैली रही है गांधार शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेदों की रचना किस भाषा में हुई थी? ऑप्शन ए है हिंदी, ऑप्शन बी है देवनागरी, ऑप्शन सी है फारसी, ऑप्शन डी है संस्कृत। वेदों की रचना संस्कृत भाषा में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवान बुद्ध ने पहला उपदेश कहाँ दिया था? ऑप्शन ए है सारनाथ में, ऑप्शन बी है वैशाली में, ऑप्शन सी है सांची में, ऑप्शन डी है बोधगया में। भगवान बुद्ध ने पहला उपदेश सारनाथ में दिया था, ठीक है। सारनाथ में कहा? तो सारनाथ के मृगटाव में दिया था और पाली भाषा में दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडो आर्य कौन सी भाषा बोला करते थे? ऑप्शन ए है हिंदी, ऑप्शन बी है देवनागरी, ऑप्शन सी है संस्कृत, ऑप्शन डी है पाली। तो इंडो आर्य संस्कृत भाषा बोला करते थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पल्लव कला के अंतर्गत किन कला केंद्रों का विकास हुआ? ऑप्शन ए है खजुराहो, ऑप्शन बी है एलोरा, ऑप्शन सी है महाबलीपुरम, ऑप्शन डी है लिंगराज मंदिर। तो पल्लव कला के अंतर्गत महाबलीपुरम कला केंद्रों का विकास हुआ, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खंडगिरी तथा उदयगिरी कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश, ऑप्शन बी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन सी है उड़ीसा, ऑप्शन डी है पश्चिम बंगाल। तो खंडगिरी तथा उदयगिरी कहाँ स्थित है? उड़ीसा में स्थित है, ठीक है। और ये गुफाएं शुंग काल में निर्मित कराई गई हैं, जो जैन धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी कथन ए है, बुद्ध ने स्वयं कभी भी अलौकिक दावे नहीं किए। और इसका तर्क है, उन्होंने सचमुच शाश्वत आत्मा के विचार को स्वीकार किया। तो ये दोनों सही है, ए तथा आर दोनों सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुषाण राजवंश अपने चरमोत्कर्ष पर किसके शासन में आया? ऑप्शन ए है विम कैफाइसिस, ऑप्शन बी है अशोका, ऑप्शन सी है कनिष्क, ऑप्शन डी है वासिष्क प्रथम। तो कुषाण राजवंश अपने चरमोत्कर्ष पर कनिष्क के शासन में आया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची में प्रदर्शित कला व शिल्प किस धर्म से संबंधित है? ऑप्शन ए है हिंदू धर्म, ऑप्शन बी है जैन धर्म, ऑप्शन सी है बौद्ध धर्म, ऑप्शन डी है मुस्लिम धर्म। सांची में प्रदर्शित कला व शिल्प बौद्ध धर्म से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के रायसेन जिले के पहाड़ियों के शीर्ष पर स्थित स्तूप को किस नाम से जानते हैं? ऑप्शन ए है भरहुत स्तूप, ऑप्शन बी है सांची स्तूप, ऑप्शन सी है अमरावती स्तूप, ऑप्शन डी है सारनाथ स्तूप। देखिए सांची स्तूप, भरहुत स्तूप, सारनाथ स्तूप, इन सबको आप जानिए कि ये कहाँ स्थित है, ये सभी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। खास इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपका क्या इम्पोर्टेंट है, भरहुत स्तूप और सांची स्तूप। तो इसको पूरी तरह से डिटेल में पढ़ लीजिए। तो यहाँ इसका राइट आंसर होगा सांची स्तूप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन दिया। ऑप्शन ए है वैशाली में, ऑप्शन बी है बोधगया में, ऑप्शन सी है राजगिरी में, ऑप्शन डी है सारनाथ में। देखिए ये क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया है। तो गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन दिया था सारनाथ में। सारनाथ में कहा? तो सारनाथ के बिकटाओं में पाली भाषा में दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने निर्वाण कहाँ प्राप्त किया था? ऑप्शन ए है बोधगया, ऑप्शन बी है वाराणसी, ऑप्शन सी है कुशीनगर, ऑप्शन डी है श्रावस्ती। ये भी पूछा जा चुका है कई बार। तो गौतम बुद्ध ने कुशीनगर में निर्वाण प्राप्त किया था और कब किया था? तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची स्तूप का कौन सा अंश अलंकारिक है? ऑप्शन ए है तोरण द्वार, ऑप्शन बी है वेदिका, ऑप्शन सी है स्तंभ, ऑप्शन डी है भित्तियां। तो सांची स्तूप का कौन सा अंश अलंकारिक है? इस, इसके तोरण द्वार, ठीक है, इसके तोरण द्वार अलंकारिक हैं। सांची स्तूप के, के जो तोरण द्वार है वो चारों दिशाओं में चार चार तोरण द्वार है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची स्तूप के उत्तरी तोरण द्वार पर किस जातक का विस्तृत वर्णन किया गया है? ऑप्शन ए है महाकपि जातक, ऑप्शन बी है बेसांतर जातक, ऑप्शन सी है षडंतक जातक, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो सांची स्तूप के उत्तरी तोरण द्वार पर बेसांतर जातक और छदन जातक का विस्तृत वर्णन किया गया है, ठीक है। देखिए, सांची स्तूप के चारों तरफ चारों दिशाओं में चार अलंकृत तोरण द्वार बने हैं, ठीक है। और इन तोरण द्वार की ऊंचाई कितनी है? तो 34 फीट है। देखिए, सांची स्तूप का सर्वाधिक अलंकृत तोरण द्वार उत्तरी तोरण द्वार है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन पृथक वेद नहीं है? ऑप्शन ए है ऋग्वेद, ऑप्शन बी है अथर्ववेद, ऑप्शन सी है आयुर्वेद, ऑप्शन डी है सामवेद। तो इनमें से पृथक वेद नहीं है, आयुर्वेद नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधार कला किस कला से प्रभावित है? ऑप्शन ए है चीन की कला, ऑप्शन बी है रोमन कला, ऑप्शन सी है फारसी कला, ऑप्शन डी है यूनानी कला। तो गंधार कला शैली यूनानी कला से प्रभावित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चैत्य गुफाओं का उपयोग किया जाता था। ऑप्शन ए है पूजा हेतु, ऑप्शन बी है निवास हेतु, ऑप्शन सी है क्रीड़ा हेतु, ऑप्शन डी है शासन हेतु। चैत्य गुफाओं का उपयोग किया जाता था पूजा हेतु, ठीक है। किस लिए किया जाता था? पूजा हेतु। इस क्लास में यूथ कंपटीशन चैप्टर थ्री के 50 क्वेश्चन तक सॉल्व करा दिए गए हैं। अब नेक्स्ट क्लास में इसके आगे के क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे। तब तक के लिए इसी तरह पढ़ते रहिए और रिवीजन करते रहिए। Thank you so much.